Hey guys, pro kabaddi season 10 हो चुका है खत्म। पिछले वीडियो में हमने टॉप 10 रेडर्स के बारे में बात किया था एंड इस वीडियो में बात करते हैं Top 10 Defenders के बारे में। Pro kabaddi season 10 एंड होने के बाद कौन से 10 Defenders के पास सबसे ज्यादा टैकल पॉइंट्स है, उन 10 Defenders के बारे में बात करेंगे एंड और भी डिटेल्स के बारे में बात करने वाले। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो के एंड तक बने रहिए। फटाफट शुरुआत करते हैं 10वें रैंक के साथ। तो 10वें रैंक पे पटना पायरेट्स के अंकित जागलान है। देखा जाए तो लेफ्ट कॉर्नर के बेहतरीन डिफेंडर है। जब से Shadlu गए तो इनके जगह पे यही खेले। स्टार्टिंग के मैचेस में अच्छा खेला, मिड सीजन में फॉर्म थोड़ा डाउन हुआ, लेकिन एंड के सीजन में फॉर्म काफी अच्छा था। 23 मैचेस में 61 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, 5 मैच में हाई फाई भी स्कोर किया। एवरेज टैकल पॉइंट्स पर मैच इनका 2.87 का था। तो ओवरऑल अंकित जागलान का सीजन काफी बेहतरीन था एंड डेब्यू सीजन में 61 टैकल पॉइंट स्कोर करना काफी तारीफ वाली बात है। तो अंकित जागलान Top 10 Defenders के लिस्ट में नंबर 10 पे एंड किए। नंबर 9 की बात की जाए तो नंबर 9 पे जयदीप दहिया है। हरियाणा स्टीलर्स के को कैप्टन जयदीप दहिया जो लेफ्ट कवर के पोजीशन के डिफेंडर है। 23 मैचेस में 61 टैकल पॉइंट्स उन्होंने स्कोर किया, 6 मैचेस में हाई फाई भी स्कोर किया था। Average tackle points पर मैच इनका 2.96 का है। तो ओवरऑल जयदीप दहिया ने एक और सीजन बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखा के टीम को फाइनल तक ले गए एंड फाइनल नहीं जीत पाए, लेकिन इंडिविजुअल एंड साथ ही साथ टीम परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन था। नंबर 8 की बात की जाए तो नंबर 8 पे sagar rathee है, राइट कॉर्नर के sagar rathee जो कि तमिल थलावास की टीम की तरफ से खेले। एक और सीजन काफी अच्छा था, 50 प्लस टैकल पॉइंट्स एक और सीजन इन्होंने स्कोर किया। 18 मैचेस में 61 टैकल पॉइंट्स, जिसमें 6 मैच में हाई फाई भी इन्होंने स्कोर किया। एवरेज टैकल पॉइंट्स पर मैच 3.67 का है, तो बेहतरीन परफॉर्मेंस था। ज्यादा मैचेस नहीं खेले, 4 मैचेस यहाँ पे इन्होंने मिस किया, लेकिन स्टिल 61 टैकल पॉइंट्स काफी बेहतरीन है। नंबर 7 की बात की जाए तो पिछले सीजन के बेस्ट डिफेंडर इस बार नंबर 7 पे एंड किए जयपुर पिंक पैंथर्स के अंकुश राठी जो कि लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है। 22 मैचेस में 63 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, 8 मैच में हाई फाई भी स्कोर किया एंड इनका average tackle points पर मैच 3.18 का है। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात की जाए काफ़ी बेहतरीन है। कुछ मैचेस में आ, कुछ ऐसा फेज चल रहा था जिसमें इनका फॉर्म नहीं था, परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे थे, लेकिन कभी परफॉर्मेंस इनका आया। ओवरऑल सीजन अंकुश राठी का अच्छा गया, बेस्ट नहीं गया, अच्छा गया। नंबर 6 की बात की जाए तो नंबर 6 पे साहिल गुलिया, तमिल थलावास के साहिल गुलिया जो कि लेफ्ट कॉर्नर के पोजीशन के डिफेंडर है। पिछला सीजन भी काफी अच्छा गया था एंड ये वाला सीजन भी साहिल गुलिया के लिए अच्छा गया। 22 मैचेस में 64 टैकल पॉइंट्स उन्होंने स्कोर किया, 6 मैच में हाई फाई भी स्कोर किया and average tackle points पर मैच 3.14 का है।
साहिल गुलिया का सीजन काफी अच्छा था, एक और सीजन इन्होंने 60 प्लस टैकल पॉइंट स्कोर किया, तो उम्मीद करते कि अगले सीजन और अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए एंड इस फॉर्म को कंटिन्यू करे। अब यहाँ पे बढ़ते हैं टॉप फाइव Defenders की तरफ। नंबर पाँच की बात की जाए तो नंबर पाँच पे मोहित नांदल है। हरियाणा स्टीलर्स के को कैप्टन मोहित नांदल जो कि राइट कवर के डिफेंडर है, काफी अच्छा खेले। 24 मैचेस में 64 टैकल पॉइंट्स उन्होंने स्कोर किया है। इन्हीं के साथ यहाँ पे जयदीप दहिया ने 61 टैकल पॉइंट स्कोर किया एंड इन्होंने 64 टैकल पॉइंट स्कोर किया। छह मैच में हाई फाई भी इन्होंने स्कोर किया and average tackle points per match 2.92 का है। तो मोहित नांदल का भी ड्रीम सीजन एंड हो चुका है, टीम फाइनल तक गई एंड इनका भी परफॉर्मेंस काफी बेहतरीन था। नंबर चार की बात करते हैं तो नंबर चार पे गौरव खत्री है, पुनेरी पलटन के टीम में इस बार खेले एंड राइट कॉर्नर के पोजीशन के बेहतरीन डिफेंडर। इसी टीम के लेफ्ट कॉर्नर के पोजीशन के डिफेंडर mohmmadreza shadlu ने काफी अच्छा खेला एंड राइट कॉर्नर के गौरव खत्री ने भी काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया। 24 मैचेस में 67 टैकल पॉइंट्स उन्होंने स्कोर किया। चार मैच में हाई फाइव भी स्कोर किया and average tackle points per match 2.88 का है, जो काफी बेहतरीन है एंड एक और बेहतरीन सीजन गौरव खत्री का एंड हो चुका है एंड Top 10 Defenders के लिस्ट में नंबर चार पे एंड किया है गौरव खत्री ने। अब वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ डब्ल्यूपीएल सीजन चल रहा है एंड डब्ल्यूपीएल के अगर आपको टॉस प्रेडिक्शन एंड मैचेस के प्रेडिक्शन चाहिए तो आप Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। Raja cricket analyst Telegram channel पे आपको डब्ल्यूपीएल के टॉस प्रेडिक्शन एंड मैचेस के प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएंगे। बाईस मार्च से आईपीएल भी स्टार्ट होगा तो उसके भी प्रेडिक्शन देखने को मिल जाएंगे। अभी pro kabaddi एंड हुआ, pro kabaddi के पूरा सीजन के प्रेडिक्शन आपको देखने को मिल चुका था एंड काफी अच्छे तरीके से pro kabaddi की भी प्रेडिक्शन हुए। तो आपको डब्ल्यूपीएल के प्रेडिक्शन चाहिए तो आप Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाइए एंड बिल्कुल फ्री में ज्वाइन कर लीजिए। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे Yogesh दहिया है, दबंग दिल्ली के Yogesh दहिया जो कि राइट कॉर्नर के डिफेंडर है, अपने डेब्यू सीजन में ही काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया। 23 मैचेस में 74 टैकल पॉइंट्स उन्होंने स्कोर किया, जो काफी अच्छा परफॉर्मेंस है Yogesh दहिया की तरफ से। पांच मैच में हाई फाई भी इन्होंने स्कोर किया and average tackle points per match इनका 3.22 का है। तो उम्मीद करते हैं कि अगले सीजन दबंग दिल्ली की टीम से ऐसा ही परफॉर्मेंस दिखाए एंड दबंग दिल्ली की टीम एलिमिनेटर तक खेली एंड Yogesh दहिया ने हर मुकाबले में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो पे krishan dhull थे, पटना पायरेट्स के krishan dhull जो कि राइट कॉर्नर के डिफेंडर है। किसी ने भी उम्मीद नहीं किया था कि krishan dhull इतना अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे।
78 टैकल पॉइंट स्कोर किया 24 मैचेस में। पटना पायरेट्स की टीम सेमीफाइनल तक गई जिसमें krishan dhull का भी काफी ज्यादा कंट्रीब्यूशन है एंड 6 मैच में हाई फाइव भी इन्होंने स्कोर किया। एवरेज टैकल पॉइंट्स पर मैच इनका 3.25 का है जो काफी बेहतरीन है। एंड नंबर 2 पे krishan dhull pkl season 10 में Top 10 Defenders के लिस्ट में इन्होंने एंड किया है। एंड बात करते हैं नंबर 1 की, तो नंबर 1 पे mohmmadreza shadlu है, पुनेरी पलटन के डिफेंडर, लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर mohmmadreza shadlu इस सीजन के बेस्ट डिफेंडर है। 24 मैचेस में 99 टैकल पॉइंट स्कोर किया, एक टैकल पॉइंट्स यहाँ पे चूक गए 100 टैकल पॉइंट्स टच करने से। वैसे 100 टैकल पॉइंट्स टच सिर्फ नितेश कुमार ने किया था एंड वो रिकॉर्ड टूट ही सकता था, लेकिन एक टैकल पॉइंट से चूक गई। 11 मुकाबले में हाई फाई स्कोर किया जो आ, किसी ने भी अभी तक नहीं किया। एवरेज भी काफ़ी ज़्यादा है 4.12 का। पिछले सीजन भी यहाँ पे देखा जाए तो कुछ टैकल पॉइंट से चूक गए थे, अंकुश राठी थे सीजन 8 के बेस्ट डिफेंडर, सीजन 9 के second best defender and season 10 के वंस अगेन बेस्ट डिफेंडर, वो भी 99 टैकल पॉइंट स्कोर किए। तो काफी अच्छे डिफेंडर एंड कह सकते हैं कि pro kabaddi एंड कबड्डी के one of the best defender अभी mohmmadreza shadlu है। तो ये थे top 10 defenders pro kabaddi season 10 के। कौन सा डिफेंडर यहाँ पे आपको ज़्यादा इंप्रेस किया आप कमेंट करके जरूर बताएगा। मुझे Shadlu से तो उम्मीद था ही कि अच्छा खेलेंगे, Yogesh dahiya ने मुझे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया, आपको किसने किया आप कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड Top 10 Defenders का वीडियो आपने देख लिया तो Top 10 रेडर्स का वीडियो भी आप जरूर देखिएगा, आ, उस पर भी वीडियो आ चुका है, स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। एंड चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आने वाले दिनों में आपको और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पे वीडियो देखने को मिल जाएंगे। तब तक मिलते हैं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.